सिरी बालाजी पसुदेरी फारम मंडी आदंपूर की तरफ से सभी बाईयो को राम राम नमस्कार आज की एक खास वीडियो जो हम जीवियत सदलपूर से बना रहे हैं यह जो दो गाएं आपको वीडियो में दिखाई दे रही हैं ये शिरीबालाजी पसुडेरी फारम मंडी आदंपूर से मिलक रिकोर्डिंग के लिए जीवियत सदलपूर में आई हुई है ये गाई तीन दिन तक यहां पर मिलक रिकोर्ड करवाया है और सुबह शाम इन गायों ने यहां आके जीवियत सदलपूर जो आपको सामने वीडि सदल की काओ जिसमें जिसमें अभी आपको जीवियत सदलपूर में जो दूद रिकोर्ड करवाया गायों ने वह दिखाएंगे यह जो दोनों गाएं है इन में एक यह जो आपको सामने गाएं दिखाए दे रही है यह सुनील के नाम से यहां पर लगाई हुई थी तो डोक्ट साब से हम पूचेंगे इसके बारे में रिकोर्ड के बारे में सर गुड मॉनिंग सब्सकार जी सभी को यहां पर मिल्क रिकोर्डिंग जीविस सबलपूर के अंदर हमने 23 तारीक को स्टार्ट करवाई थी और आज कि यह मतलब इसका चौथी टाइम का है मतलब रिकोर्ड तो इन दोनों और याना गाएं गायों ने लाइवारा शीऊ पर दूद निकाला है एक का तो पंद्रा पॉइंट 200 को तो दूसरी का 12 पॉइंट एक सो तिरानों में केजी नोने ही गाएं बड़ी अच्छी नसल ही अर्याना नसल की गाएं जो लग बग एक टाइम खाली करके बाद में तीन टाइम का रिकोर्ड हुआ है टोटल चार टाइम का चार टाइम में 15 किलो 293 गाएं और 12 किलो 293 गाएं और बार बार सबसे बड़ी बात में डोग साब का भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं टाइम टू टाइम ये भी हमारे अच्छा गाओं को सेयोग दे रहे हैं सदलपूर गाओं में बड़ियां वेक्सिन वगेरा हर चीज की सुविदा साथ में मिलक कंपिटिशन अभी इस से पिछे ये साइवाल गायं अमारे गाओं में रिकॉर्ट में लगी थी डोगसाद कितना रिकॉर्ट किया था। सदलपूर जो अमारा निवासतान उस गाउं की एक पहले गाई ने 18 किलो दूद रिकोर्ड करवाया अज बाला जी पसुडेरी फारम मंडे आदंपूर से आके 10 किलो मिटर के लंबे सफर के बावजूद सुबह शाम आके और इन गाईों ने 12 पलस का रिकोर्ड एक ने 12 200 का औ आया यह एक बहुत भानिया और हम आगे भी जैसे कि आप सभी दर्षकों को पता है कि हमारे डेरी फारंपे 10 अर्याना नसल की गाए रहते आखे भी हम मूरा के जैसे बढ़ावा दिया है ऐसे ही हम अर्याना का भी बढ़ावा देना चाह रहे हैं तो इस कदम में हम ये रिकोडिंग का एक कदम और स्टेप ले रहे हैं जिससे की जाग रुकता आए और सभी में कि अर्याना नसल की गाएं भी कितना आच्छा दूद परदर्सन कर सकती है इसी कार्य के लिए हमने ये बहुत ही स्यांदार सेक्स सिम्मन आया हूँ है उसके बारे में भी हम डाक्टर साहिब से जानकरी लेना चाहेंगे सर एक अर्याना में अरीन नाम का एक बहुत ही चांदार बुल है जिसम का सिम्मन अभी सभी जीवियच में आया हुआ है तो कोई भी भाई अगर अर्याना का सिम्मन लगवना चाहिए अपनी गाएं पे तो अपने नजदी की जीवियच से संप्रक कर सकता है वीडियो देखने के लिए सभी भाईयों का बहुत बहुत धन्यवाद और जो हमारी चोटी ननी मुनी आपको दिखाई दे रही है इनका नामकरण हमने कर दिया है लक्समी और गौमती